जब हम बात करते हैं किसी रिष्टे को मुझबूत बनाने की, तो कभी कभी अजिब लगता है, कि रिष्टे की मुझबूती पर हमें इतना सोचना क्यों पड़ता है? लेकिन हकीकत यही है कि हम सभी एक दूसरे से अलग है, अलग व्यवार और अलग अनवों के साथ जब आप किसी के साथ रिष्टा निभाते हैं, तो कई बार कुछ परिशानिया आ सकती है, ऐसे में आप अगर सचमुच अपने साथी को चाहते हैं, और उसके साथ बने रहना च द्यान दे, द्यान से सुने और अंतक हमारे साथ बने रहें, पहली इमांदारी, वो कहते हैं ना, इस दुनिया में सबसे महंगी चीज अगर कोई है, तो वो है इमांदारी, तो रिष्टे में इमांदारी को बरकरार रखे, और अपने साथी के प्रती सच्चाई और सन्मान प्यारा होता है हो सकता है कि आपका साथी आपसे बहुत प्यार करता है और वो आपकी कुछ पूरी आदतों को भी सह लेता हो लेकिन अगर आप बार बार उसके आत्म सन्मान पर हमला करेंगे तो ये पलट कर भी आ सकता है जो रिष्टे के लिए गातक साबित होगा तो इस बात का पुरा ध्यान रखे कि आप अपने साथी का सन्मान करे तीसरी, कम्यूनिकेशन बहुत जरूर है कि आप अपने साथी से बात करे भले आप कितने विस्त क्यों नहों लेकिन समय निकाले और अपने साथी से बात करे चोथी, समझोता माना कि जिन्देगी में किसी चीज से समझोता नहीं करना चाहिए लेकिन चब बात दिल की हो तो लाइफ के रूल बदल देने चाहिए कभी कभी आप दोनों को एक दूसरे के लिए कुछ समझोते कर लेने चाहिए पांचवी, साथ कहते हैं ना कि जो आपका मुसिबत में साथ दे उसका साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए तो बस किसी भी रिष्टे को मजबुत बनाने वाली चीज है हर हालात में साथ दे चटी सुरक्षा सबसे जुरूरे है कि आप किसी रिष्टे में सेफ फिल करें और अपने साथी को अपने साथ सुरक्षित महसुस कराए और सात्वी ये सबसे इमपोर्टन है आजादी जी हाँ अगर आप अपने साथी से प्यार करते है तो उन्हें उनकी तरह से जीने और रहने की आजादी दे उनकी पसंद ना पसंद में ज्यादा रोक्टोक ना करे तो दोस्तो धन्यवाद आई होप आपको वीडियो पसंद आये होगी अगर आई ये तो लाइक और शेड जरूर कीजे और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और ऐसी वीडियो के लिए बे लाइक अंदा बकर हमारे साथ बने रहे धन्यवाद